हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज आपके लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आए हैं। एक तरीके से हेल्दी भी है तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आप हमने आधा कप राजमा ले लिए हैं और उनको भिगो दिए थे रात भर के लिए। उसके बाद इसमें दो सीटी लगा के इसे उबाल लिए हैं और इनको उबालने के बाद एक छन्नी में छान के रख दिए थे, जो इसका एक्स्ट्रा पानी था वो बाहर निकल गया। अब इसे जार में डाल के इसे ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर कुछ नहीं डालेंगे, सिंपल राजमे को ग्राइंड करेंगे। आज राजमे की बहुत ही अच्छी और बहुत ही यम्मी और चटपटी रेसिपी बनाएँगे। अगर आप नहीं खाए होंगे तो आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो देखिए हमने यहाँ पर ग्राइंड कर लिए हैं अच्छी तरह से, इसमें हम कुछ नहीं डाले हैं और बिल्कुल एकदम जैसे डो बनता है ना वैसे बन गई है। और इसे एक बर्तन में निकालेंगे और इसको और एक क्रंची और क्रिस्पी बनाने के लिए यहाँ पर हमने दो चम्मच चावल का आटा डाल देंगे। अगर आपके पास उबला हुआ चावल है, जो हम चावल खाते हैं, अगर वो है तो वो चावल और राजमा को एक साथ ग्राइंड कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छी होती है। लेकिन हमारे पास चावल का आटा था तो हम यहाँ पर चावल का आटा यूज़ किए हैं। यहाँ पर हमने हरी मिर्च का पेस्ट बना के रखे थे, उनको डाल देंगे। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से डालिए। और यहाँ पर थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल देंगे, देखने में अच्छी होती है। थोड़ी चाट मसाला डाल देंगे, भुना हुआ जीरा डाल देंगे। बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे यहाँ पर, और नमक डाल देंगे। और यहाँ पर हमने दो उबले हुए आलू को अच्छी तरह से मैश करके इसे रख लिए थे, ठंडी हो गई है। छोटे आलू थे मीडियम साइज़ के, दो लिए हैं। अगर बड़ा हो तो एक लिए, ज़्यादा आलू इसमें नहीं डालेंगे, इससे इसकी बाइंडिंग और टेस्ट बहुत अच्छी आएगी। और इसमें हमने एक चम्मच घी डाल दिए हैं, इससे भी अंदर जो होगी ना बहुत ही नरम हो जाएगी रेसिपी जो बनेगी। इसीलिए हमने यहाँ पर एक चम्मच घी डाले हैं। आप तेल भी डाल सकते हैं, इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि राजमा है थोड़ी हाथों में चिपकेगी, तो इसीलिए हमने इस बीच में घी डाले हैं। और सारे डाल के अच्छी तरह से इन्हें मिला लेंगे। हल्के हल्के हाथों से इसको डो बनाएँगे, बहुत ज़्यादा हाथों से ज़ोर नहीं लगाएँगे। और देखिए यहाँ पर डो अच्छे से बन गई है। अब इनको रख देते हैं, रोस्ट वगैरह नहीं करानी, बस हाथ धो लेते हैं और इनको बनाएँगे। तो बस यहाँ पर हमने दो चम्मच मैदा लिए हैं, चार चम्मच पानी डाल के इसका एक पतला सा घोल बना के तैयार कर लिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पर ब्रेड क्रम्स भी ले सकते हैं, लेकिन हम ब्रेड क्रम्स नहीं यूज कर रहे हैं इसमें। बिल्कुल सिंपल रेसिपी बनाएंगे, जो हमारे राजमे की टेस्ट, राजमे की रेसिपी है तो उसकी टेस्ट हमें आए। तो बस इसको छोटे छोटे से बॉल बना लेंगे। आप इसे बड़े बना सकते हैं, छोटे बना सकते हैं, जैसे आपको इजी लगे वैसे बना लीजिए। आप इसको टिक्किया शेप में बना सकते हैं। तो बस ऐसे छोटे छोटे से बॉल बना के रेडी कर लेंगे। बहुत छोटे बनाएंगे, जितना बड़ा नींबू होता है मीडियम साइज़ के ही बनाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर बॉल बना लिए हैं।
और ऐसे ही सारे बना के रेडी कर लेंगे। बहुत ही सिंपल है रेसिपी और बहुत ही यमी है, टेस्टी है। आप टिक्कियाँ वगैरह तो बहुत बार खाएँ हैं, एक बार ये बना के देखेंगे तब आपको पता लगेगी। तो बस यहाँ पर देखिए रेडी कर ली हैं और ऐसे ही हमने सारे बना के तैयार कर लिए हैं और थोड़े से हमने बचा दिए हैं, बस जितने की ज़रूरत थी उतना बना लिए हैं। और अब यहाँ पर चलते हैं, पहले उसको घोल में डिप कर लेते हैं। आप हाथ से कर सकते हैं या चम्मच से, जैसे आपको इजी आसान लगे वैसे कर लीजिए। एक साथ हमने तीन चार डाल देंगे और दूसरी तरफ हमने तेल रख दिया गर्म होने के लिए। तो जब तक तेल गर्म होती है तब तक हम इनको अच्छी तरह से कोट कर लेंगे मैदे में। आप यहाँ पर चावल का आटा भी ले सकते हैं या कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर मैदा लिया है। और देखिए काफ़ी बहुत पतले घोल बनाए हो कि इसमें अच्छे से कोट नहीं हो पा रही, वह हल्की सी होगी ताकि ये टूटे ना, क्योंकि बीच में हम कुछ नहीं डाले हैं और जो चीज़ें डालें वो टूटने वाली है, इसीलिए हमने यहाँ पर मैदे की घोल ली है। तो चलिए अब कढ़ाई में फटाफट से डाल देंगे एक साथ जितनी की आती है और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इनको डाल के पहले फटाफट से नहीं चलाएंगे, जब नीचे से अच्छी तरह से सिक जाएगी तब इसे पलटेंगे। ऐसे छोड़ देंगे एक से दो मिनट के लिए ताकि अच्छी तरह से नीचे से सिक जाएगी। फिर हम इसे पलटे के मदद से ऊपर तेल डाल देंगे और जब अच्छी तरह से थोड़ी सी हार्ड हो जाएगी तब इसे हम उलट पलट करके अच्छी तरह से चलाएंगे। तो देखिए नीचे का कलर थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है, तो हम पलटे से थोड़ी थोड़ी इनके ऊपर भी तेल डाल रहे हैं और उसके बाद इनको इधर उधर करेंगे और ऐसे ही उलट पलट के चार से पाँच मिनट के अंदर अच्छी तरह से सेकेंगे मीडियम फ्लेम पर, ताकि अंदर तक जाके सेके। वैसे आलू भी उबली है, राजमा भी उबला है, चावल के आटे हैं, तो इसको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसमें कोई बेसन कॉर्नफ्लोर नहीं पड़ी है कि बहुत अच्छी से पकाएं। बस सारे उबले हुए हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगी, बस फटाफट से बन जाएगी। तो देखिए कलर कितना प्यारा चेंज हो गया है और इन्हें भी फटाफट से ऐसे ही हम सारे उलट पलट के चारों तरफ से सेक लिए हैं और इन्हें एक प्लेट में बाहर निकालेंगे। बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही इजी रेसिपी है। अगर घर में आपके कोई आता है तो आप इसे फटाफट से बना के खिला खिला सकते हैं और इसमें राजमे का टेस्ट नहीं आएगा, सच में आप एक बार बना के देखेंगे तो आपको पता लगेगी। तो देखिए एक बार हम निकाल लिए हैं और दोबारा भी हम ऐसे ही डाल लेंगे। इस बार हमने सारे एक ही साथ में डाल दिए हैं और इनको भी ऐसे ही उलट पलट के सारे सेक लेंगे। तो देखिए फटाफट से ये भी हो गई है। बहुत से लोग ऑयली चीज़ें नहीं खाते हैं, ऑयली चीज़ें उनको खाने का तो मन करता है, पर किसी ना किसी ना किसी वजह से वो नहीं खाते हैं। और आजकल वैसे भी आधी दुनिया तो डाइट पर ही चल रही है, तो डाइट वाले के लिए भी अगर ये खाना चाहते हैं तो उनके लिए भी मैं बनाई हूँ। अगर आप ऑयली नहीं खाते हैं तो आपके लिए भी बनाई हूँ, तो चलिए आपको भी दिखा देते हैं। तो हमने वही जो बना बचा के रखे थे उनको रोटियों की तरह बेल लिए हैं, थोड़ी सी मोटी रखे हैं, जैसे हम मक्की वगैरह की रोटी बनाते हैं ना, तो वैसे ही रोटियों की तरह थोड़ी सी मोटी रखे हैं और इसे तवे पर सेक लेंगे। आप चाहें तो घी तेल लगा सकते हैं, वरना ऐसे सिंपल ही आप इसे बना के खा सकते हैं।
जो ऑयली नहीं खाते हैं। वैसे आजकल ऑयली तो हर कोई नहीं खाना चाहता है। तो बस हमने आधे के बॉल बना लिए और हमने इसके परोठा भी बना लिया। देखिए अब दोनों ओर से पलट लेंगे और इसे घी तेल से अच्छी तरह से सेक लेंगे। और बहुत ही क्रिस्पी बनी थी और बहुत ही क्रंची, टेस्टी भी बहुत ही। आप चाहें तो इसके बीच में थोड़ी सी प्याज वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन हम प्याज नहीं डाले हैं। तो देखिए फूल भी रही है साइड साइड से। और हम इन्हें अच्छी तरह से पलटे से दाब दाब के दोनों तरफ से एकदम क्रिस्पी और क्रंची बना दिए थे सेक सेक के। और तेल भी बहुत ज़्यादा नहीं लगाए थे। देखिए तेल बिल्कुल बहुत कम तेल लगाए थे। तो आप इसे ऐसे बना के खा सकते हैं। अगर आप फ्राई चीज़ें नहीं खाना पसंद करते, आप उसी चीज़ का पराठा बना के खा सकते हैं। तो देखिए कलर कितना प्यारा लग रहा है। इसे भी हम मीडियम फ्लेम पर ही सेके हैं, है ना। कितनी yummy recipe हमने एक चीज़ से दो तरह की बना ली है। जैसे जो खाता है आप वैसे उनको बना के खिला सकते हैं। तो चलिए अब फटाफट से हमारे बॉल्स भी तैयार हो गए, हमारे पराठा भी तैयार हो गए हैं। अब इन्हें सर्व कर देते हैं। अब इन्हें उठा लेते हैं और इन्हें एक प्लेट में डाल देंगे। आप इसको चाय के साथ खा सकते हैं, अचार के साथ खा सकते हैं, किसी चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं। हमने यहाँ पर बनाई थी मूंगफली की चटनी, उसके साथ हमने सर्व किया, बहुत ही yummy लगे थे। हमने मूंगफली की चटनी में टमाटर वगैरह डाल के बनाए थे। तो देखिए है ना, पराठा भी बन गया और हमारे बॉल्स भी बन गए हैं। तो जैसे जो खाता है वैसे बनाए। हर किसी के घर में दो तरह के खाने वाले लोग होते हैं, तो जो जैसे खाता है आप उसको ऐसे बना के दीजिए। तो देखिए अभी दिखा देते हैं कितना सॉफ्ट है और चावल का आटा देखिए अंदर कितना खोखलापन बना हुआ है कि इतनी क्रिस्पी और क्रंची भी बहुत ज़्यादा बनी थी। आपको तोड़ के दिखा देते हैं। देखिए जितना क्रिस्पी बॉल बने थे उससे ज़्यादा पराठा बनी थी। पराठा तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही yummy थी। देखिए कितना छूने से ही तो टूट रहा है। तो बहुत आसानी से बनाए थे, बहुत ही ध्यान रख के कि ये टूटे ना। आपको हाथ से दिखा देते हैं, तो आप भी एक बार मेरे तरीके से बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। और कमेंट करके भी बताइएगा कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है।